दमश्कार आप देख रहे हैं आपका अपना टैली पीप्स टीवी चैनल जहांबर मैं प्रिया पांडे आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ बात करनी जा रही हैं कलस टीवी पर टेलिकास्ट हो रहे हैं आप सभी के पसांदिदा शो स्वागन की स्वागन के आगे आने वाली ट्रायक मेना स्वारा की हालत खराब होने वाली है स्वारा की तब्यद बिगरने वाली है और ये सब कुछ किसी और की वजह से नहीं बलकि सब कुछ कोयल की वजह से होने वाला है मगर कभी कभी कहते हैं ना कि जो होता है अच्छे के लिए होता है ऐसा ही होने वाला है स्वरा की जिंदगी में दिरसल यहां पर कोयल ने स्वरा को जान से मानने के मकसद से स्वरा के खाने में कुछ उट बटान से चीजे मिला दी है जिसके वजह से स्वरा की तब्यत बहुत ज़ादा खराब हो गई है और अब स्वरा की बिगर्टी तब्यत को देखकर वेदान से रहा नहीं जा रहा है और वेदान करने लगा है स्वरा की केर और एक तफाकत एक वक्त ऐसा आता है कि स्वरा और विदान एक दूसरे के बहुत करीब हो जाती है कि तभी यहाँ पर स्वरा की तब्याब बहुत जादा बेगर जाती है जिसके बाद विदान बिना किसी की सुने अपनी स्वरा को अपनी बाहों में उठाए हस्पताल ले जाता है और वहाँ पर डॉक्टर के पास रुख कर उसका इलाज कराता है जापूरी रात वो स्वरा के पास बैठा रहता है और उसका खयाल रखता है उसकी केर करता है और ये सब कुछ ना कोयल से देखा नहीं जा रहा है और वो मनि-मन खुद को कोज रही है कि मैंने तो क्या सोच कर क्या किया और यह क्या हो रहा है नहीं अगर विदान स्वरा के करीब आ गया तो सब कुछ बरबाध हो जाएगा ये स्वरा तो मुझे यहां से तके माल कर निकालेगी और प्रभा को उसका सब कुछ जाएगा इसलिए अब जो है ना कोयल एक बार फिर से कोशिश करेगी कि वो कैसे भी करके स्वरा को विदान की नजरू में गिरा दे जिसके लिए अब एक नई शडियंत्र की तैयारी में लग चुकी है कोयल लेकिन क्या उस शडियंत्र में उसे कामियाभी मिलेगी या फिर कोयल की शडियंत्र क्यागी इस्वरा और विदान का रिष्टा हार जाएगा क्या कहना है आपका कमिट करके जरूर बताईएगा